तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं wrestling fans network. तो brock lesnar cody rhodes का मैच आज हुआ, हमने देखा समर स्लैम के अंदर, एंड मैच के अंदर cody rhodes को विक्ट्री मिल गई। वैसे तो brock lesnar जीत जाने चाहिए थे क्योंकि मैच के अंदर एक्चुअली में डिस्क्वालिफिकेशन हो गया था, cody rhodes ने जो है स्टील स्टेप्स चला दिया था, बट मैच एंड ही नहीं हुआ, तो डब्ल्यू डब्ल्यू वाले स्टिपुलेशन ही भूल गए। तो ऐसे में जो भी है एंड में cody rhodes जीतते हैं, फ्यूड खत्म होती है। लेसनर ने हैंड भी रेज किया cody rhodes का, तो काफ़ी अच्छे टर्म्स पे चीज़ें एंड हुई। अब काफ़ी सारे लोग सोच रहे हैं कि भाई लेसनर बेबी फेस हो गया, हील बना था, क्या है क्या नहीं, लेकिन क्या ये जो लेसनर ने किया हाथ उठाने वाली चीज़, क्या ये लेसनर ने इसलिए किया क्योंकि वो डब्ल्यू डब्ल्यू लीव करके जा रहे हैं? क्या ये एक तरीके से लेसनर की आप कह सकते हो रिटायरमेंट वाली चीज़ थी, रिटायरमेंट वाली टीज़ थी, ऐसा कह रहे हैं काफ़ी सारे लोग। तो इसके ऊपर डेव मेल्जर आंसर करते हैं, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। फिलहाल थोड़ा सा मैच के बारे में बात कर लेते हैं। तो मेरे हिसाब से मैच वही था जैसा होना चाहिए था, पिछले बारी में हुआ था, बेटर था, बेटर एवरेज इसी के बीच में था। ऐसा नहीं कह सकता कि बहुत खतरनाक मैच था, अच्छा था, ठीक ठाक सा था। आपके हिसाब से कैसा था आप लोग चाहो तो रेट करके बता सकते हो। बाकी मेन फोकस तो भाई मेरा मेन इवेंट के ऊपर था, तो बाकी मैचेस मैंने इतना फोकस में देखे भी नहीं, लेकिन फिर भी ये मैच एक बड़ा मैच था, तो उस हाइप के हिसाब से भी ठीक था। जितना बुक किया था डब्ल्यू डब्ल्यू, जितना बिल्ड किया था उस हिसाब से सही था। एंड कोडी को यहाँ पे विक्ट्री मिल गई, फ्यूड एंड हो गई। अब कोडी के लिए नेक्स्ट क्या होगा वो भी देखना है, लेसनर के लिए नेक्स्ट क्या होगा वो मैं अब आपको बताता हूँ। तो लेसनर क्या रिटायरमेंट हो रहे, रिटायरमेंट ले रहे हैं, रिटायर हो रहे हैं, सबसे पहला क्वेश्चन ये है। मेल्टजर इसका आंसर करते हैं रेसलिंग ऑब्जर्वर में एंड कहते हैं कि ऐसा नहीं है, लेसनर देखो ब्रेक भी नहीं ले रहे हैं, क्योंकि काफ़ी सारी रिपोर्ट्स कह रही थी कि brock lesnar ब्रेक ले लेंगे समर स्लैम के बाद। एंड आज जो एंगल हुआ वो cody rhodes के हाथ उठाने वाला, तो देख के लगा भी कि शायद लेसनर ब्रेक ले लेंगे। अब लेसनर को एक टाइम पे जाना जाता था कि भाई पार्ट टाइमर है, एंड वो प्राइम एग्जाम्पल थे एक पार्ट टाइमर के लिए, लेकिन अभी बिल्कुल एक पैरेलल वर्ल्ड चल रहा है उनके फैंस के लिए। लेसनर बिल्कुल अपोजिट हैं, बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं, इवन इतने ज़्यादा एक्टिव है कि अगले इवेंट के लिए भी एडवर्टाइज हैं। आज डब्ल्यू डब्ल्यू ने एक जो है वीडियो पैकेज चलाया पे बैक का हाइप करने के लिए एंड इवेंट को एडवर्टाइज करने के लिए, वहाँ पे brock lesnar फीचर्ड थे। So according to Dave Meltzer अगर वहाँ पे brock lesnar फीचर्ड हुए हैं that means कि वो अभी आगे आने वाले अगले इवेंट में पे बैक में अगले महीने कंपीट करेंगे। अब क्वेश्चन है कि लेसनर का अपोनेंट कौन होगा, तो इससे तो बहुत अच्छे से क्लियर हो जाता है कि लेसनर रिटायरमेंट नहीं ले रहे हैं, अगर पे बैक में कंपीट करेंगे। पे बैक सही बोलो तो भाई एक छोटा इवेंट है, ऐसा बहुत बड़ा इवेंट नहीं है। अगर यहाँ पे लेसनर कंपीट कर रहे हैं that means कि वो एक्टिव हैं काफ़ी ज़्यादा एंड अभी रेसलमेनिया तक रहेंगे भी मुझे लगता है। भले ही बीच में एक दो इवेंट्स यार मिस हो जाए तो उतना मैटर नहीं करते, रोमन तो उनसे दोगुना मिस करते हैं, लेकिन फिर भी लेसनर अभी रिटायर वगैरह नहीं हो रहे हैं। ये कुछ फाइनल आंसर है मेल्टजर कहते हैं। तो इसके ऊपर पर्टिकुलरली हमने बात कर ली इस वीडियो के अंदर। इससे पहले भी जो है एक वीडियो आ चुकी है चैनल के ऊपर, वो आखिर क्यों जी जे उसो के ऊपर जिमी उसो ने अटैक किया, क्या हुआ, वो आप जाके चेकआउट कर सकते हो। उसके ऊपर मैच की रिएक्शन है वो भी आप जाके देख सकते हो। दो वीडियो ऑलरेडी आ चुकी है, तीसरी है एंड I hope आपको आंसर मिल चुका होगा। तो लेसनर के फैंस हो सकते हैं खुश क्योंकि अगले इवेंट में भी लेसनर कंपीट करने वाले हैं, एक मैच होगा उनका। अब किसके अगेंस्ट आप लोग ये मैच देखना चाहते हो, आप लोग अपने थॉट्स बता सकते हो, लिस्ट दे सकते हो कि भाई इसके अगेंस्ट होना चाहिए या फिर उसके अगेंस्ट, जो भी चाहो। इस वीडियो के लिए बस यही कुछ है। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, फॉलो कर लेना आप लोग मुझे Instagram, Twitter and Instagram Threads पे, सबकी लिंक आपको मिल जाएगी नीचे डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपने नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।